आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो ये नाश्ता बनाने में बहुत ही आसान है, इसको आप झटपट बनाकर खा सकते हैं और खाने में इतना टेस्टी कि एक बार आप इसको खा लेंगे तो फिर हर बार खाने का मन करेगा। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बनाना। तो इसके लिए मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे सूजी। तो सूजी मैंने आधा कटोरी लिया है। तो आधा कटोरी मैंने सूजी लिया, इसमें हम डाल देते हैं। अगर ज़्यादा बनाना है आपको तो और सूजी ले सकते हैं। तो आधा कटोरी सूजी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे दही। तो ये जमा हुआ दही है, उसी कटोरी से मैंने आधा कटोरी दही लिया है। तो दोनों मैंने बराबर लिया है। अब इसमें मैंने डाल दिया है, इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको मिक्स किया है, थोड़ा सूखा लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो उसी कटोरी में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, इसको डाल देते हैं और पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एकदम पतला हमें इसको बनाना है। तो देखिए घोल एकदम रेडी है। तो बस इतना ही पतला आपको रखना है। तो इसको हम ढक कर रख देते हैं आधा घंटा के लिए। तो आधा घंटा हो गया, इसको हम चेक करते हैं। तो देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। तो ये अच्छे से फूल गया है सूजी। तो बस इतना गाढ़ा होना चाहिए। तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले डाल देते हैं नमक। तो नमक अपने स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें डालेंगे मीठा सोडा। तो मीठा सोडा डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप मीठा सोडा एकदम लास्ट में ही डालें और इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर अपने घर पे बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें दही पड़ा है सूजी में तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप दही डालकर ज़रूर बनाएं। आप दही के बिना भी बना सकते हैं वैसे, लेकिन दही डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए ये रेडी है एकदम। और इसमें डालने के लिए मैंने लिया है कुछ सब्जियाँ। तो इसमें मैंने लिया है प्याज बारीक कटा हुआ, धनिया पत्ती बारीक कटा हुआ और टमाटर एक मैंने लिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च दो तीन मैंने लिया है, इसको बारीक काट लिया है। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो जो सब्जियां आपको पसंद है वो ले सकते हैं आप, शिमला मिर्च, गाजर, मूली, जो भी आपको पसंद है वो ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले डाल देते हैं आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई जो लाल मिर्च होती है उसको आप इसमें थोड़ा सा डाल दें, या चाहे तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अनुसार आप डाल सकते हैं। तो डालकर हम इसको मिक्स कर देंगे।
तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको रख देते हैं और चलते हैं बनाने हम। तो तवा मैंने गैस पर रख दिया, अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम सूजी को इसमें डाल देते हैं। तो एक मैंने चम्मच लिया, आप चम्मच, कटोरी या आप किसी भी बर्तन से डाल सकते हैं, कोई भी बर्तन ले सकते हैं। तो इसको हम डालकर और हल्का सा फैला देंगे, बहुत हल्का सा। तो ज़्यादा फैलाएंगे तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा, वैसे अपने आप ही फैल जाता है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं सब्जियां। तो ऊपर से हम डाल देंगे और कुछ देर इसको होने देते हैं, उसके बाद हम पलट देंगे। तो बस हम इसको पलट देते हैं। तो बहुत ही आसानी से देखिए पलट जाता है और नीचे कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम सुनहरा कलर। और थोड़ा सा ऑयल हम साइड से डाल देते हैं और इसको हिला देंगे। ऊपर से भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं। तो अब हम इसको थोड़ा थोड़ा दबा देंगे और इसको हम पलट देते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से हो गया है। आपको हम पास से दिखाते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। तो है ना ये बढ़िया नाश्ता। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर पे। तो ये हो गया, इसको हम निकाल लेते हैं। तो इसे निकालने के बाद हम दूसरा भी डाल देंगे। तो बिल्कुल वैसे ही आपको दूसरा वाला भी बना लेना है और कुछ देर होने देते हैं, उसके बाद हम इसमें सब्जियां डाल देंगे। तो अब सब्जियां इसमें डाल देते हैं। तो ये नाश्ता बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और ज़्यादा सामान भी नहीं लगता है। जब भी आपका कुछ जल्दी जल्दी में बनाने का मन हो तो आप इसे झटपट बनाकर खा सकते हैं। तो अब इसको हम पलट देते हैं और इसे पलटने के बाद इसके साइड में हम थोड़ा-थोड़ा ऑयल डाल देते हैं और ऊपर से भी थोड़ा लगा देते हैं। तो कुछ देर होने के बाद इसको हम फिर से पलट देंगे। तो अब हम इसे पलट देते हैं। तो देखिए अच्छे से हो गया है नीचे का साइड, तो एकदम सुनहरा ब्राउन कलर का हो जाए तभी हम इसको निकालेंगे। तो फिर से मैंने पलट दिया है और हल्के हल्के हाथों से इसको दबा देंगे। तो अब ये हो गया, इसको हम निकाल लेते हैं। तो ऐसे आपको सारा बना लेना, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो आप इसे गर्मा गर्म खाइए, सबको बनाकर खिलाइए। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, मैंने सारा निकाल लिया है। तो इस तरीके से एक बार अगर बच्चों को बनाकर खिलाएंगे तो बच्चे हर बार जिद करके आपसे यही नाश्ता बनवाएंगे। आप इसको बच्चों के टिफ़िन में भी बनाकर रख सकते हैं, वो खाएंगे बहुत ही प्यार से। तो इस रेसिपी को अपने घर पे ट्राई ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। video pasand aayi है तो like Share करें। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thank you.